हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने देखा था कि 1864 से 1876 के बीच ब्रिटिश गवर्नमेंट इन इंडिया और अफगानिस्तान के रिलेशंस का आधार ब्रिटिश गवर्नमेंट की पॉलिसी ऑफ मास्टरली इनएक्टिविटी था। और इसकी वजह ये थी कि इस पीरियड में इसके चांसेस बहुत कम थे कि रशिया अफगानिस्तान में किसी भी तरह का कोई भी इंटरफेरेंस करेगा। बट 1878 में रशिया की तरफ से अफगानिस्तान के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस बनाने की पहल होती दिखी। हालांकि अफगानिस्तान के आमिर शेर अली इसके लिए तैयार नहीं थे। वो रशिया और ब्रिटेन दोनों के साथ दूरी बनाए रखना चाहते थे। बट इसके बावजूद अफगानिस्तान के आमिर की मर्ज़ी के बिना 22 जुलाई 1878 में रशिया ने अपना डिप्लोमेटिक मिशन अफगानिस्तान में भेज दिया। शेर अली क्या करता, उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं था। उसे अल्टीमेटली इस डिप्लोमेटिक मिशन को एक्सेप्ट करना पड़ा। जब ये बात लॉर्ड लिटन को पता चली, जो उस समय इंडिया के वाइसरॉय थे, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट और अफगानिस्तान के बीच चली आ रही पॉलिसी ऑफ मास्टरली इनएक्टिविटी को उन्होंने हटाया और शेर अली के पास मैसेज किया कि हम भी अपना डिप्लोमेटिक मिशन काबुल में भेज रहे हैं। शेर अली ने बोला कि भाई मैं पहले से बोल चुका हूँ कि मुझे किसी भी तरह का कोई भी डिप्लोमेटिक रिलेशन रखना ही नहीं है आप लोगों से, तो फिर बार बार इस डिप्लोमेसी की बात करते क्यों हो? शेर अली ने इसके साथ साथ वार्निंग भी दी और कहा कि अगर तुम्हारा कोई भी डिप्लोमेट अफगानिस्तान में घुसा तो ज़िंदा नहीं बचेगा। बट ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस चेतावनी को नज़रअंदाज करते हुए अपना डिप्लोमेटिक मिशन अफगानिस्तान भेजा। बट शेर अली तैयार था। उसने ब्रिटिश गवर्नमेंट के डिप्लोमेटिक मिशन को खैबर पास में एंटर होने से ही रोक दिया और वापस लौटा दिया, और यही कारण बना Second Anglo Afghan War का। ब्रिटिश फोर्सेस ने तुरंत अपना अटैक लॉन्च किया। शेर अली जानता था कि ब्रिटिश फोर्सेस का सामना नहीं कर पाएगा और इसीलिए मदद मांगने के लिए भागकर रशियन ज़ार के पास पहुंचा। रशियन ज़ार ने भी साफ शब्दों में कह दिया कि देखो भाई, मदद तो नहीं कर पाएंगे, बट छोटा भाई समझकर एक एडवाइस देता हूँ, अगर हो सके तो ब्रिटिशर्स के सामने सरेंडर कर दो, उनकी मांगे मान लो, शायद जिंदा छोड़ दें। इससे ज़्यादा हेल्प रशियन ज़ार करने के लिए तैयार नहीं थे। इसके बाद शेर अली वापस अफगानिस्तान तो आया, बट कुछ ही समय में मर गया। और अब हालत ये थी कि मई 1879 तक अफगानिस्तान का एक बड़ा हिस्सा ब्रिटिश गवर्नमेंट के कब्जे में था। ऐसे में वाइसरॉय लॉर्ड लिटन ने शेर अली के बेटे याकूब खान को बुलाया और कहा कि देखो, आपके पिताजी बहुत अच्छे इंसान थे, बट उनमें सिर्फ एक कमी थी, वो बात नहीं मानते थे। तुम चाहो तो हमारी बात मानकर अफगानिस्तान के आमिर बन सकते हो। याकूब खान ने कहा कि अंकल करना क्या होगा, बस ये बताइए। इस तरह लॉर्ड लिटन ने याकूब खान से ट्रीटी ऑफ गंदमक साइन करवा ली। ट्रीटी ऑफ गंदमक के हिसाब से अब ब्रिटिश गवर्नमेंट अफगानिस्तान के फॉरेन अफेयर्स कंट्रोल करेगी। ब्रिटिश रेजिडेंट अब काबुल के दरबार में रहेगा और नज़र रखेगा कि अफगानिस्तान में कुछ भी ऐसा ना हो जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए अनफेवरेबल हो। और इसके बदले ब्रिटिश गवर्नमेंट याकूब खान को एनुअली सब्सिडी देगी और अगर फ्यूचर में कोई भी फॉरेन एग्रेशन होता है तो उसमें मदद करेगी, ऐसा कहा गया। तो इस ट्रीटी के बाद ब्रिटिश रेजिडेंट और कुछ स्टाफ अब काबुल में आकर रहने लगे और बाकी की ब्रिटिश फोर्सेस वापस इंडिया लौट गए। बट जैसे ही ब्रिटिश फोर्सेस अफगानिस्तान से लौटी, वही हुआ जो फर्स्ट Anglo Afghan War के दौरान हुआ था।
अफगान ट्राइबल चीफ्स ने रिवोल्ट कर दिया और इस हमले में ब्रिटिश रेजिडेंट, सारा स्टाफ और ब्रिटिश गार्ड्स भी मारे गए। ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए एम्बेरसमेंट था और यही रीज़न बना Second Anglo Afghan War का। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने दो चार दिन के अंदर अंदर काबुल फिर से कैप्चर कर लिया। माना जा रहा था कि ब्रिटिश रेजिडेंट की हत्या के पीछे याकूब खान का हाथ है, तो उसे हटाकर अब्दुल रहमान को आमिर बनाया गया, जो कि शेर अली के नेफ्यू थे। उन्होंने उन्होंने ट्रीटी ऑफ गंदमक की शर्तों को मान लिया और इस तरह ट्रीटी ऑफ गंदमक की शर्तों के हिसाब से अब अफगानिस्तान, ब्रिटेन और रशिया के बीच एक बफर स्टेट बन गया था। बट ये वो समय था जब पूरे इंडिया में ब्रिटिश गवर्नमेंट का कंट्रोल था और अफगानिस्तान और ब्रिटिश इंडिया के बीच एक क्लियर बॉर्डर ना होने की वजह से बॉर्डर इश्यूज काफ़ी ज़्यादा बढ़े हुए थे और ख़ास करके उन एरियाज़ में जहाँ पे बलोच और पठान ट्राइब्स थे, और वैसे भी ये ट्राइब्स जो थे वो अफगानिस्तान के आमिर की ज़्यादा सुनते तो थे नहीं। तो इस बॉर्डर इश्यूज़ को ख़त्म करने के लिए 1893 में अफगानिस्तान के आमिर और ब्रिटिश गवर्नमेंट के बीच एक एग्रीमेंट हुआ। इस एग्रीमेंट को ड्यूरैंड एग्रीमेंट कहा जाता है। इस एग्रीमेंट में अफगानिस्तान और इंडिया के बीच एक बाउंड्री लाइन ड्रॉ की गई जिसे Durand Line कहा जाता है। बट 1899 आते आते ये बात समझ आ गई थी कि Durand Line बनने के बाद भी ट्राइब्स के साथ जो बॉर्डर इश्यूज थे वो ख़त्म नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि बलोच और पठान ट्राइब्स इस बाउंड्री लाइन को मानते ही नहीं थे। अब इस समय वाइसरॉय थे लॉर्ड कर्जन। उन्होंने इस एरिया में पीस मेंटेन करने की कोशिश की और इंडिया के नॉर्थ वेस्ट रीजन में एक नई प्रोविंस बनाई जिसका नाम था नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, और इसे डायरेक्टली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर रखा गया। तो हमने इस वीडियो में Second Anglo Afghan War को समझा और उन रीजंस को समझा जिनकी वजह से नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस को बनाना पड़ा। इंडिया की हिस्ट्री और Indian Polity को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching and supporting Bookstawa.